साल 2024 का दूसरा चंद्र ग्रहण कब लगेगा? साल 2024 का दूसरा चंद्र ग्रहण लगेगा सितंबर में। जी हाँ, सितंबर 18 तारीख को साल का दूसरा चंद्र ग्रहण दिखाई पड़ेगा। क्या आप जानते हैं गर्भवती महिलाओं को चंद्र ग्रहण के समय विशेष ध्यान देना चाहिए? साथ ही आपके घर में अगर बुजुर्ग हैं या छोटे बच्चे हैं तो उनको खास तौर पे ग्रहण के समय बहुत सारी सावधानियां बरतनी चाहिए। अब बात करते हैं चंद्र ग्रहण का समय क्या रहेगा। चंद्र ग्रहण का जो समय है वो सुबह छह बज के दस मिनट से शुरू हो जाएगा और सुबह दस बजकर सत्रह मिनट तक ये खत्म हो जाएगा, यानी कि चार घंटे से कुछ मिनट ज्यादा ये चंद्र ग्रहण लगेगा। मगर इस चंद्र ग्रहण का जो प्रभाव है भारत पर पूर्ण रूप से दिखाई नहीं देगा, तो इसका जो असर है वो भी आप पर कम होगा। मगर चंद्र ग्रहण या कोई भी ग्रहण होता है तो उस वक्त किन सावधानियों को बरतना चाहिए, आइए जानते हैं। नंबर वन, ग्रहण को कभी भी नग्न आंखों से देखने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। नंबर टू, ग्रहण के दौरान हो सके तो घर के अंदर ही हमें रहना चाहिए। नंबर थ्री, ग्रहण के दौरान हमें ना ही भोजन पकाना चाहिए और ना ही भोजन को खाना चाहिए। नंबर फोर, ग्रहण के दौरान हमें कोई भी इलेक्ट्रॉनिक चीज़ें, मोबाइल, टेलीफोन, टेलीविज़न या लैपटॉप, कंप्यूटर आदि का उपयोग नहीं करना चाहिए जिनसे रेडिएशन वेव्स निकलती हैं, क्योंकि ग्रहण के दौरान हमारी पृथ्वी पर बहुत अधिक मात्रा में रेडिएशन वेव्स फैलती हैं, जिसकी वजह से ग्रहण के दौरान हमें इतनी सावधानियां बरतनी होती हैं चाहिए। इसी के साथ कहा जाता है कि ग्रहण के दौरान हमें कोई भी धारदार चीज़ों का उपयोग भी नहीं करना चाहिए। खास तौर पे गर्भवती महिला को ग्रहण के दौरान सोना नहीं चाहिए, मगर आराम ज़रूर करना चाहिए। ग्रहण खत्म होने के बाद स्नान ज़रूर करना चाहिए ताकि जो रेडिएशन वेव्स हैं उसका असर खत्म हो जाए। ग्रहण के दौरान गर्भवती महिला बुक पढ़ सकती हैं, ध्यान कर सकती हैं। साथ ही ग्रहण में जो भी आपको सावधानियां बताई जाती हैं उससे घबराना या डरना नहीं है। मन को शांत रखना है और आराम से शांति से बैठना है। आप चाहें तो पेट पे हाथ फहराते हुए अपने बच्चे के साथ बातें भी कर सकते हैं। ग्रहण के दौरान गर्भवती महिला को खिड़की दरवाजे बंद करके ही कमरे में बैठना चाहिए। इसी के साथ जो तुलसी का पौधा होता है, एलोवेरा का पौधा होता है, उसे अपने कमरे के बाहर ज़रूर रखना चाहिए। एलोवेरा और तुलसी का काम होता है पॉल्यूशन और रेडिएशन वेव्स को कम करने का, तो आप इन चीज़ों को अपने घर के बाहर या अपने कमरे के बाहर रख सकते हैं। सूर्य ग्रहण हो या चंद्र ग्रहण हो, ग्रहण के दौरान आपको इन बातों पर ध्यान ज़रूर देना चाहिए। चंद्र ग्रहण का सूतक काल नौ घंटे पहले शुरू हो जाता है, मगर इस चंद्र ग्रहण का जो प्रभाव है वो भारत पर नहीं पड़ेगा, इसीलिए जो सूतक काल है वो भी मान्य नहीं होगा। आपकी प्रेगनेंसी का कौन सा महीना चल रहा है हमें कमेंट करके ज़रूर लिखिएगा।
आशा करते हैं हमारी ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो प्लीज़ इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिए। कोई भी सवाल या सुझाव हो तो कमेंट करके हमें ज़रूर लिखिएगा। यूट्यूब, Facebook पर अगर आप हमें पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब और फॉलो ज़रूर कीजिएगा। हमारी वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। धन्यवाद, नमस्कार।